संदीब हत्या कांड का आज दस्वा दीन अंदुलन है उनके जो हत्यारे हो पकड़े नहीं गये हैं और उसको ले करके लगा अतार उनका परिवार, उनके रिष्टेदार और ग्रामवासी, सरवादिवासी समाज सब अंदोली थे हैं किसी भी समाज के लिए विद्धक का डेड़ बॉडि को इतना दीन तक रखना, समाज के लिए बहुत तो सर्मनाख बात है कि आज हम ऐसे समाज से आते हैं और उस समाज में इस प्रकार का अभी तक उनका अंतिम संस्कार नहीं हो पा रहा है और सासन प्रसासन के लिए श्रम की बाद है वैसे भी मुख्यवंत्री जी मानने बिशुरु द्योसाय जी विशुरु भगवान का जो शस्त्र है और क्या है शुदर्सन्चक्र है और अपराथ पर नियंत्रण करने के लिए अपना नेकलिजेंसी हुआ है उस मृतक परिवार को धाडस देने के लिए उनको संतावना देने के लिए आप सासन की और से कुछ घोषडा क्यों नहीं कर देते हैं उनके परिवार को आर्थिक सहायता के लिए छोटे-छोटे बच्चे हैं उसकी पत्नी है किसे सरकारी भी भाग में उग्यानता अनुसार बहुत सारे पद रहते हैं क्यों नहीं घोषडा कर देते हैं यह सब करेंगे तो मानोता के लिए अच्छा है और मिलतक परिवार के लिए और जो आंदोलंग बढ़ता जा रहा है उसपू भी सांत करने के लिए आवर्श्यक कदब है उसको मानने प्रदिश की मुख्या को सोचना जाए देखिए समाज का मुख्य जो मांग है वो मुख्यारूपी अभिसेक पांड़ी गरिपतारी है जिसमें पुलिस निरंतर गरिपतार करने के लिए लगी है और इस पे पुरुसकार भी उक्दवेक्ति पे घोषणा हुई है लेकिन अभी तक मुख्यारूपी गरिपतार नही हुई है देखिए अभी के समय में इसको राजनितिक मुद्द ना बनाकर पीडित पक्स के साथ खड़े रहना चाहिए जो कि हम लोग खड़े हैं और निरंतर इस पे गरिपतारी के लिए भी काम किये जा रहे हैं और साथ ही साथ समाज धरना पे बैठी हुई है और मांगे रख सकते हैं इसमें कोई दिक्कत नहीं है इसके बात को सासन के माध्यम से भी और हमारे दोरा माने मुख्य मंतरी जी तक पहुंचाए गया है आज सरवाद यवासी समाज के दोरा जयापन दिया गया है जो 803 मांगे हैं उसमें मुख्यूप से आरूपी की गिरपतारी और सासन से मौजी की जो मांगी है लिए बी देने के गोशना की गई है और यहां सभी मांगो पर जो है तरह किया रही है कि समाज को समझा पर अलतिम सभी उसके लिए पूरा प्रयास किया रहा है लगातार समाज से बात की जा रही है उनके जो कुछ मांगे हैं उसके ही वह भी हुआ है तो हमारे तरफ के पूरा प्रयास है कि जल से जल आंके इसकार रहा गया है। को सब्सक्राइब करें और नए वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकोन को दबाएं। अगर आप यह वीडियो फेस्बुक पर देख रहे हैं तो लाइक जरूर करें और ज्यादा से ज्यादा शेयर करें। धन्यवाद।